नमस्ते दोस्तों, मैं आपके लिए आज machine design जो सब्जेक्ट है उसका फर्स्ट चैप्टर है इंट्रोडक्शन, उसके कुछ शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है। तो देखिए दोस्तों, question number first, what is codes and standard. Code का वर्णन कीजिए और स्टैंडर्ड बताइए। तो code, code are used for specific standard instrument. जो कोड है वो स्पेसिफिक स्टैंडर्ड इंस्ट्रूमेंट के लिए इस्तेमाल होता है। Standard means the shape and size of any instrument remain same in each parts of world. यानी जो स्टैंडर्ड है उसका मतलब है कि किसी भी संसार के भाग में किसी शेप और साइज किसी भी इंस्ट्रूमेंट का वो सामान सेम रहेगा, एक जैसा रहेगा। अब देखिए question number two, define factor of safety. इसे हम एफ ओ एस से भी डिनोट कर सकते हैं। तो फैक्टर ऑफ सेफ्टी का वर्णन कीजिए। It is defined as the ratio of ultimate stress to the working stress. जो फैक्टर ऑफ सेफ्टी है वो अल्टीमेट स्ट्रेस और वर्किंग स्ट्रेस का रेशियो है। ये, ये दे रखा U S upon W S, U S का ultimate stress to the working stress. Ultimate stress को मैक्सिमम स्ट्रेस भी कह सकते हैं। तो फैक्टर ऑफ सेफ्टी किसका रेशियो, अल्टीमेट स्ट्रेस या maximum stress upon working stress. Question number third, fatigue define. When repeated stress are introduced of material fail stress below the yielding point. यानी जो फटीग है वो रिपीटेड स्ट्रेस से सब्जेक्टेड है, जो fail stress below the yielding point के नीचे फेल हो जाता है। स्ट्रेस, स्ट्रेस का वर्णन कीजिए। फोर्थ क्वेश्चन है stress. When some external force applied on area of cross section on internal force resist it on it to deform is known as stress. Stress का मतलब जब कुछ बाहरी फोर्स किसी भी ऑब्जेक्ट पर लगाई, ये, ये ऑब्जेक्ट है इस पर कोई बाहरी फोर्स लगाई जाती है तो कुछ एरिया पर इसके पर तो कुछ इंटरनल स्ट्रेस होती है किसी बॉडी के अंदर, तो वो रोकती है डिफॉर्म होने से, तो उसे कहते हैं हम स्ट्रेस। इसे हम डिनोट करते हैं सिग्मा से। इसकी यूनिट है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर और पास्कल भी कह सकते हैं। और इसका फॉर्मूला है sigma equal to F upon A. Clear. तो क्वेश्चन नंबर फाइव, टफनेस। ये ability, it is ability of material by virtue of which resist suddenly applied load. ठीक है, ये जो टफनेस है ये मटेरियल की एबिलिटी है, क्षमता है, जिसके द्वारा जो सडनली अप्लाइड लोड होता है उसे ये रोकती है। और ये डिपेंड होती है, it is depends on ductility and strength of material. Ductility और स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल पे डिपेंड होती है। तो अब देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, What factor affect factor of safety, कौन कौन से फैक्टर फैक्टर ऑफ सेफ्टी को अफेक्ट करते हैं? तो there are three types of factor, there are three types of factor on which factor of safety depends, जिन पर फैक्टर ऑफ सेफ्टी डिपेंड होती है, जैसे कि मटेरियल हुआ first, second mode of manufactured, third type of stresses. तो ये तीन फैक्टर हैं, कौन कौन से? Material, mode of manufactured, type of stresses. देखिए seven, define endurance limit. It may be defined as the maximum value of reverse bending stress that standard specimen of material can sustain for infinite number of cycle without fatigue fail-, failure. अब देखिए eighth question, strain. Strain may be defined as ratio of change in dimension to the original dimension. It is noted by sigma O epsilon, epsilon से डिनोट होता है जो ये होता है स्ट्रेन। स्ट्रेन तो होता है एप्सिलॉन से और स्ट्रेस होता है सिग्मा से। ओके, याद रखना ये बात। तो ये यूनिट लेस है, इसकी कोई यूनिट नहीं है, ये इसकी यूनिट है जीरो। तो इसका formula epsilon del L upon L, या हम कह सकते हैं चेंज इन लेंथ और ओरिजिनल लेंथ। मेलिएबिलिटी, मेलिएबिलिटी का मतलब है कूट कूट कर किसी मटेरियल को उसको पतली चादर में ड्रॉ कर देना, इन थिन शीट। तो malleability it is property of material by virtue of it can drawn in thin sheet on beaten, पीटने पर इसे पतली चादर में कन्वर्ट कर दें। इसमें सिल्वर, गोल्ड, ई टी सी इसके उदाहरण हैं। अब देखिए आगे question number ten, creep. It is property of material by virtue of which slow plastic deformation under applied load during period of time at high temperature. ये क्रीप एक मटेरियल की प्रॉपर्टी है जो स्लो प्लास्टिक डिफॉर्मेशन अकर करती है लोड अप्लाई करने पर कुछ समय के लिए, ड्यूरिंग समय के दौरान हाई तापमान पर, तो इसे कहते हैं क्रीप। अब देखिए Hooke's law. According to Hooke's law, it state that up to elastic limit stress is directly proportional to strain is known as Hooke's law. समझ गए? Up to elastic limit, elastic limit तक जो स्ट्रेस है वो स्ट्रेन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगी। तो ये हटाया, यहाँ पर ई आ गया, तो सिग्मा एप्सिलॉन को नीचे ले जाओ तो ये आ गया, ये हो गया इलास्टिक कांस्टेंट, तो इसे ई कैसे, ई है, ये इलास्टिक कांस्टेंट है। हार्डनेस, हार्डनेस भी एक मटेरियल की प्रॉपर्टी है। Hardness is property of material to resist indentation abrasion under applied load. Indentation, abrasion और स्क्रैचेस, स्क्रैचेस भी हो सकती हैं, इनको रोकता है। Resilience, it is property of material to absorb energy, shock और इम्पैक्ट लोड। रेजिलेंस एक मटेरियल प्रॉपर्टी है जो एनर्जी को एब्जॉर्ब करती है, शॉक झटका लगते हैं जो मोटरसाइकिल में, और impact load. Stress concentration, 14 question, the irregular distribution caused by aberrant changes of form is known as stress concentration. तो क्या है? The irregularity distribution caused by aberrant changes of form is known as stress concentration. Characteristics of good designer, अच्छे डिजाइनर की कौन-कौन से गुण हो सकते हैं? उसकी अच्छी मेमोरी, याददाश्त, इमेजिनरी पावर हो उसके अंदर, और पॉजिटिव एटीट्यूड हो। तो दोस्तों ये कुछ क्वेश्चन थे machine design के, और ऐसे ही हम आपके लिए आगे ऐसे क्वेश्चन लाते रहेंगे। इनको देखिए, लाइक कीजिए, share कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए यदि चैनल पर नए आए हों तो आप, और हमें प्यार दीजिए और हमें बताइए आपको क्या प्रॉब्लम है, उसके लिए हम वीडियो बनाए के लाएँगे। और रिजल्ट से रिलेटेड बातें हैं तो रिजल्ट अभी आने वाला नहीं है, अभी ये फर्स्ट वीक में आएगा, फर्स्ट वीक ऑफ सितंबर। तो जैसे भी हमको जानकारी मिलेगी हम उससे रिलेटेड आपको प्रत्येक बात बताएँगे, आप चिंता ना करें। धन्यवाद।